Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि पंच भीखू दीपदान कैसे किया जाता है। फ्रेंड्स, कार्तिक के महीने में यदि आपने अभी तक कार्तिक स्नान नहीं किया है, दीपदान नहीं किया है या किसी भी प्रकार का कोई दान नहीं किया है कार्तिक के महीने में, तो आप कार्तिक के आखिरी पाँच दिन, जिसे हम पंच भीखू के नाम से जानते हैं, उसमें आप ये दीपदान जरूर करें और स्नान जरूर करें। यदि आप ये पंच भीखू के समय पर दीपदान करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि हमें पूरे कार्तिक स्नान का फल प्राप्त होता है। और ये जो दीपदान है वो सुबह किया जाता है ब्रह्म मुहूर्त में। फ्रेंड्स, तो आइए देख लेते हैं हमें पंच भीखू दीपदान करने के लिए कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें पंच भीखू दीपदान करने के लिए एक मिट्टी का दीपक चाहिए। मिट्टी का दीपक यदि आपके पास चार मुखी है तो वो भी आप ले सकते हैं, नहीं तो इस प्रकार का सादा दीपक भी आप मिट्टी का ले सकते हैं। इसके बाद दीपक को रखने के लिए हमें एक प्लेट चाहिए। प्लेट आप स्टील की, पीतल की, तांबे की कोई भी ले सकते हैं। और दीपक में जलाने के लिए हमें चार बत्ती इस तरह की रुई की लंबी बाती चाहिए। और दीपक को जलाने के लिए हमें सरसों का तेल या फिर शुद्ध देसी घी चाहिए। यहाँ पर हमने सरसों का तेल लिया है, आप शुद्ध देसी घी भी ले सकते हैं। और दीपक की पूजा करने के लिए हमने यहाँ पर रोली ली है, हल्दी ली है, चंदन लिया है और सफ़ेद तिल लिए हैं, क्योंकि पंचभीखू व्रत देवठानी एकादशी से शुरू होते हैं और एकादशी के व्रत में चावल का प्रयोग नहीं किया जाता है। दीपक जलाने के लिए हमने यहाँ पर माचिस लिए है और हमने यहाँ पर आंवला लिया है और हम आंवले के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। यदि आपके पास आंवला नहीं है तो आप सूखे आंवले भी ले सकते हैं। सफ़ेद तिल और कुछ फूल लिए हैं हमने और यहाँ पे हमने पीली सरसों ली है। यदि आपके पास पीली सरसों नहीं है तो काली सरसों भी ले सकते हैं। सरसों यानी कि राई, राई को ही सरसों कहा जाता है। और एक जल का लोटा लिया है। फ्रेंड्स, जो ये पंचभीखू व्रत होते हैं वो देवठानी एकादशी से शुरू होते हैं और कार्तिक पूर्णिमा तक चलते हैं। तो आप ये दीपदान एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जरूर करें। ये दीपदान बहुत ही फलदायी होता है। तो यहाँ पर हमने प्लेट ली है, प्लेट में हमने सफ़ेद तिल रखे हैं, उसके ऊपर हम दीपक को रखेंगे। दीपक में हम बाती रखेंगे चार और उसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। इस तरह से हम सरसों का तेल डाल देंगे और सरसों के तेल की जगह आप घी का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस पूजा में सरसों का तेल विशेष माना गया है, हो सके तो आप सरसों का तेल ही प्रयोग करें। इस तरह से हम सभी बत्तियों को अच्छे से तेल में भिगो लेंगे और एक एक करके हम सारी बत्तियों को प्रज्वलित कर लेंगे।
फ्रेंड्स, चार पाती का दिया जलाने का विशेष महत्व होता है। फ्रेंड्स, कहीं कहीं पर इस व्रत को पंच भीखू के नाम से भी जाना जाता है और कहीं कहीं पर इस व्रत को भीष्म पंचक के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार से हमने चारों बत्तियों को प्रज्वलित कर दिया है। अब हम दीपक का पूजन करेंगे रोली से और चंदन से। इस तरह से हम पूजन कर देंगे। फ्रेंड्स, पंच भीखू दीपदान करने के लिए हमें ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके बाद हम दीपक में तिल समर्पित कर देंगे और कुछ राई के दाने समर्पित कर देंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो राई के दाने छिटकने लगते हैं। इसके बाद हम कुछ फूल भी दीपक को समर्पित कर देंगे। जो भी फूल आपके पास समय पर उपलब्ध हों वह फूल आप दीपक को ज़रूर समर्पित करें। इसके बाद हम आंवले के छोटे छोटे टुकड़े कर कर हाथ में ले लेंगे और इस तरह से दीपक के ऊपर घुमाकर हम एक गाना गाएंगे। पूनो नहाई पड़वा नहाई, पंच रतन पंच तीरथ पंच भीकम नहाई, एक टका मेरी गांठ में सुनियो रघुराई, आधे का लाई आंवला आधे की राई, राई दामोदर सांवला जिसने सृष्टि रचाई, राजा के घर उतरी पुत्री बन आई, राजा लाया ब्याह के रानी बन आई, चार चक्कर चार मक्कर चार दियों की लौ, मैं तुझसे पूछूं श्री कृष्ण जी कब निस्तारा होए, जब आएगा कार्तिक का महीना तब निस्तारा होए, तब निस्तारा होए। इस तरह से हमें गाना गाना है और आंवले को दीपक में छोड़ देना है। इसके बाद हम हाथ में
जल लेके दीपक के ऊपर से इस तरह से तीन बार बार देंगे।
इस तरह से हमें पंच भीखू दीपदान करना होता है। अब बात आती है कि हम ये दीपदान कहाँ कहाँ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये दीपदान आप अपने घर के मंदिर में कर सकते हैं, अपनी तुलसी मैया के पास कर सकते हैं, आंवला वृक्ष के नीचे कर सकते हैं और कहीं पर भी आप नदी सरोवर में स्नान करने गए हैं तो वहाँ पर भी आप ये दीपदान कर सकते हैं। फ्रेंड्स, भीष्म पंचक में पंच भीखू में किया गया दीपदान बहुत ही विशेष फलदायी होता है, इसलिए आप इस तरह से आप भीष्म पंचक में दीपदान कर सकते हैं और पूरे कार्तिक महीने का दीपदान करने का, स्नान का फल प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा पंच भीखू दीपदान का वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भर भर के लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।